हेलो दोस्तो इस वीडियो में हम एल्टी मेक लोशन के बारे में बात करेंगे आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल काम की नौलिज अगर आप चैनल पर नियों हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में लगे नोटिफिकेशन बैल को भी ओन कर लीजिए एल्टी मेक लोशन को मैक लॉट्स कमपनी द्वारा बनाया जाता है इसे आप अपनी नजदी की मेडिकल स्टोर से दो सो उन्तालिस रुपए में पंद्रह एमिल की पैकिंग में करीद सकते हैं एल्टी मेक लोशन में लूली कोनाजोल नाम का कंटेंट बन परसेंट में पड़ा होता है जिससे मिलाकर इसे बनाया जाता है अब बात करते हैं एल्टी मेक लोशन का इस्तमाल कौन कौन सी बीमारियों को दूर करने के लिए किया जाता है इसका इस्तमाल मेन रूप से दाद, खुजली, ऐलर्जी, फंगल इंफेक्शन जैसी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए किया जाता है इसकिन पर लाल-लाल से दाने होना जिन में बहुत ज़्यादा खुजली होती है तब उसे ठीक करने के लिए एल्टी मेक्लोसन का इस्तमाल किया जाता है जिन लोगों के प्राइवेट पार्ट के आसपास दाद हो जाता है जांगों में दाद हो जाता है, खुजली हो जाती है गर्मी की बज़ासे प्राइवेट पार्ट के आसपास बहुत ज़्यदा पसीना आता है पसीने की बज़ासे बहाँ पर दाद हो जाते हैं, रेडनेस हो जाती है, खुजली हो जाती है, रिंग टैप के हो जाते हैं तब उन्हें ठीक करने के लिए L-T-MAC-LOSEN का इस्तिमाल किया जाता है, L-T-MAC-LOSEN दाद खुजली प्राइवेट पार्ट के दाद को सही करने के लिए बहुत ही बहतरी लोसन है, इसके इस्तिमाल से आप पूरी तरह से फंगल इंफेक्शन को कतम कर सकते हैं, महला या करते हैं इसके इस्तिमाल से क्या-क्या साइड इफेक्ट देखने के लिए मिल सकते हैं, सामानने तोर पर इसका कोई भी साइड इफेक्ट देखने के लिए नहीं मिलता है, लेकिन कभी-कभी कुछ लोगों में इसके नॉर्मल से साइड इफेक्ट देखने के लिए भी मिल स तब उसे तुरंट अपने डॉक्टर से संपर्ख करना चाहिए, आप बात करते हैं, एल्टी मेक लोसन का इस्तमाल किस तरीके से करना चाहिए, आपके सरीर पर जिस जगा पर दात खुजली हो रहा है, उस जगा पर रात को सोने से पहले इस लोसन को लगाना चाहिए, और फू बाक्टर ने जिस तरीके से आपको बताया है, उस तरीके से आप इस लोसन का यूज़ कर सकते हैं, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, और किसी मेडिसन से रिलेटिव आपका कोई बाल है, तब आप हमें कमेंट बॉक्स में पूच सकते हैं